ये दाऊद खान निकम्मा है, बम्बई जागीर समझता है, बूढ़ा हो गया मगर अब भी खाने को मोर पकड़ता है। मित्रों, जी दुख रहा है आज, क्यों? गौर कीजिएगा। ये दाऊद खान निकम्मा है, बम्बई जागीर समझता है, बूढ़ा हो गया मगर अब भी खाने को मोर पकड़ता है। इसलिए क्योंकि पहला हमला विवेक पर था, तब ओबराय ने जंग लड़ी, निर्जीव रहा बम्बई शहर, बस वहीं से ये जंजीर बढ़ी। वहीं से इसे ताकत मिल गई। कौन है ये दाऊद खान? छिद रही थी जब माया नगरी, आहुति दे डाली प्राणों की, रह गई कहानी धरी धरी अब तो सुशांत अरमानों की। सुशांत तो चला गया, उभरता हुआ कलाकार, सारा देश आज आंसू बहा रहा है। मित्रों, डराने लगी माया नगरी, किस लिए? अब किसकी बारी? vivekoberoi साहब का सारे संसार में कौन नहीं जानता है। arjitsingh, sonunigam का हाल ही में दर्द छलका है, KanganaRanaut का सभी को पता है, और सुशांत का तो अभी आंसू नहीं पोंछे जा रहे हैं। मित्रों, राजकुमार जैसी हस्ती इस फिल्मी दुनिया में आकर गई। राजकुमार साहब रहे, अशोक कुमार रहे, दिलीप कुमार साहब रहे, देवानंद साहब रहे, पूजा जाता था इन्हें, जिन्होंने जन्म दिया है फिल्मी माया नगरी को। आज भी धर्मेंद्र साहब हैं, सदी के नायक हैं, अमिताभ बच्चन साहब हैं, गोविंदा साहब हैं, अनिल कपूर साहब हैं, अजय देवगन हैं। ये वो हस्तियां हैं, इन्होंने कभी जनता को जनता नहीं समझा, अपना नसीब मानते हैं, झुकते हैं इनके सामने, और जनता भी इनकी पूजा में कसर नहीं छोड़ती है। मगर आज क्या हो गया माया नगरी को? आज नए अदाकार नवाजुद्दीन जैसा उभरता कलाकार, नवाजुद्दीन साहब हैं, rajkummarrao है, सुनील ग्रोवर हैं, ओ हो हो, विकी कौशल है, आयुष्मान खुराना है, जैसे उभरते कलाकारों को कोई पूछता नहीं, जबकि जनता इनका इंतजार करती है। इसलिए कह रहा हूं मित्रों, डराने लगी है माया नगरी, ना जाने किसकी बारी। गौर कीजिएगा।
ये दाऊद खान निकम्मा है, बम्बई जागीर समझता है, बूढ़ा हो गया मगर अब भी खाने को मोर पकड़ता है। पहला हमला विवेक पर था, तब ओबराय ने जंग लड़ी, निर्जीव रहा बम्बई शहर, बस वहीं से ये जंजीर बढ़ी। ये दाऊद खान निकम्मा है, इसके पीछे जंजीर बड़ी, जो भी घेरे से अलग हुआ उसको दुनिया छोड़नी पड़ी। SushantSinghRajput, उसको दुनिया छोड़नी पड़ी। छिद रही थी जब माया नगरी, आहुति दे डाली प्राणों की, रह गई कहानी धरी धरी, अब तो सुशांत अरमानों की। बस इस कलाकार से एक मुझे शिकायत हुई है ये कि था ओबराय भी वहीं और कंगना का हौसला क्या कम था। कौन नहीं जानता इस वीरांगना को। था ओबराय भी वहीं और कंगना का हौसला क्या कम था, फिर क्यों बाजी हारे सुशांत, मीडिया को लिखते जो गम था। आज लोकतंत्र में चौथा खंबा जिंदा है, मजबूत है, लिखना चाहिए था, बस ये गम है। गौर कीजिएगा। इस अड़ियल और निकम्मे को आज ही जमीन पे लाना है, भारत पर बन गया बोझ, कटोरा खान को सबक सिखाना है। ना जाने कितने कटोरा खान ऐसे हैं आज मित्रों, ना जाने कितने कटोरा खान हैं और ना जाने कैसी कैसी हस्तियां हैं। इसी में aamirkhan साहब को नाम सुनते ही सारे देश का माथा ऊंचा हो जाता है, फक्र से उठ जाता है। गौर कीजिएगा। लेकिन आज कुछ कटोरा खान ऐसे हैं जो जिन्हें अगर दानव कहा जाए तब भी कम है। गौर कीजिएगा मित्रों। इस अड़ियल और निकम्मे को आज ही जमीन पे लाना है, भारत पर बोझ बन गया भारत पर बन गया बोझ, कटोरा खान को सबक सिखाना है। भूलना मत मित्रों, आबादी जब इसे भीख डालती है तब इसकी बाजू फूलती है, जैसे ये पूरी धरती को अभी उठाए लिए जा रहा है। सुल्तान लिखता है ऐसे निकम्मे को और उसी आबादी को ये घूरता है। आबादी जब इसे भीख डालती है तब इसकी बाजू फूलती है। सुल्तान लिखता है और उसी आबादी को ये घूरता है, कोसता है।
जबकि हम लोग इस ऐसे दानवों को न जाने क्या क्या मानते हैं, न जाने क्या क्या समझते हैं। और एक दो नहीं, vivekoberoi साहब, arjitsingh जैसा सिंगर, sonunigam, ओहो, कंगना, सुशांत की तो कहानी आप सभी को पता है मित्रों। डराने लगी है माया नगरी, न जाने किसकी बारी। समस्या टीम से Shailesh Singh, नमस्कार।